नो तपा से प्रदीश तप रहा है। इससे तापमान लगातार दिन के साथ साथ रात में भी उबल रहा है। जहां दिन का तापमान पचास डिगरी के करीब पहुँच गया वहीं रात के तापमान में भी लू का असर रहने से तापमान में लगातार बढ़ोतरी हो रही है। वर्टी प्रचन कर्मी में लू लगने का खत्रा बढ़ चुका है इसे देखते हुए स्वास्ते और मौसम विभाग ने लू से बचने के निर्देश भी जारी खिये जारी निर्देश में लू से बचाओ के उपाय बताए गए लेकिन इससे पहले हम आपको लू लगने के लक्षन बताते हैं अचानक ही चक्कर आजाना जी मचलाना, तेज प्यास लगना और सिर दर्ध होना हलके या तेज बुखार के साथ कमजोरी महसूस होना मान स्पेशों में एंठन और तेज दर्ध होना प्रदेश में नोतपा के चलते तापमान लगातार उबाल पर है जहां प्रदेश के श्री गंगानगर में तापमान पचास डिगरी के करीबा चुका है और बढ़ते तापमान ने मौसम विभाग की सासे भी फुला दी इसको लेकर मौसम विभाग ने प्रदेश के 27 जिलों में रैड अलर्ट भी जारी किया और साथी लू से बचने की अपील की है बचाव के लिए सबसे पहला तो है कि हमें तेज दूप के अंदर दोफर में पहली बार तो हम बाहर जाने अवेड़ करें जितना हो सकता है अगर अगर नेसेसरी होता है तो हम अपने पूरे सरीर को ढखकर बाहर निकलें जो लोग जैसे शर्मिक वर्ग है जिनको लगातार दूप में काम करना पड़ता है उनके लिए भी है कि वो बीच-वीच में अपना गैप दें जैसे अगर काम कर रहे हैं तो एक दो घंटे के बाद में बीच में कुछ दिर तक चाम में जाएं उचित मत्रा में तरल पेपदार्थ पियें ठीक है कपड़े भी हमारे ऐसे होने चीए कि जो खुले और हवादार होने चीए और सूती ताइप के कपड़े पहने चीए ऐसे बचें लूसे तेज धूप में जाने से बचें धूप में जाने से पहले शरीर को पूरे तरह से ढख लें अधिक से अधिक तरल पदार्थों का सेवन अवश्य करें गर्मी में नीमू पुदिने के पानी का सेवन अवश्य करें लुकोज, O.R.S. घोल और साथी नारियल पानी पिये नक्षत्रों में नोतपा के चलते परदेश में लगातार तापमान बढ़ता जा रहा है जहां सिरि गंगान का तापमान करी 50 डिगृ Ciao के पास पहुंच गया है तो वहीं जयपुर का तापमान भी 45 डिगृ Спास पहुंच गया है ऐसे में मुझे भागने लगातार परदेश में बढ़ते तापमान के चलते 27 राजम में रेडर अलर्ट जारी क्या है वहीं लू से बचने के भी उपाई बताएं है जेपुर से केमरामें दिनेश मेहरा के साथ लोके 16 एवन टीवी